बात करेंगे क्रिप्टो टैक्स के बारे में और बात करेंगे बेस्ट क्रिप्टो एक्सचेंजेस के बारे में, जहां की आप आफ्टर थर्टी परसेंट टैक्स अपनी क्रिप्टो को सेफली रख सकते हो, सिक्योरली रख सकते हो। ऐसा करना क्यों ज़रूरी है, इस बारे में भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं क्रिप्टो मार्केट की। क्रिप्टो मार्केट पिछले तीन चार महीनों से काफ़ी डाउन चल रहा है। लोगों का पोर्टफोलियो फोर्टी से फिफ्टी परसेंट ऑलरेडी डाउन में है। क्रिप्टो मार्केट से मैक्सिमम लोग फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं क्योंकि बहुत दिनों से मार्केट में कोई भी पॉजिटिव मूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा। अगर इस क्रिप्टो क्राइसिस के मेन रीज़न की बात करें तो जब से साल दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हुआ है, क्रिप्टो मार्केट के रिगार्डिंग नेगेटिव न्यूज़ ज़्यादा आ रही हैं। चाहे आप रिसेंटली रशिया यूक्रेन वॉर की बात करो, चाहे क्रिप्टो पे थर्टी परसेंट जो इंडियन गवर्नमेंट ने टैक्स लगाया है उसकी बात करो, कोई भी पॉजिटिव न्यूज़ अभी तक क्रिप्टो में नहीं आई है। लोग डर रहे हैं, लोगों का पोर्टफोलियो इतना डाउन है कि अभी वो सेल भी नहीं कर सकते एंड काफ़ी सारे लोग फंसे पड़े हैं इसी चक्कर में कि क्या सेल करके निकल जाएं या अभी और वेट करें, होल्ड करें। तो आज हम बात करने वाले हैं क्रिप्टो से रिलेटेड टैक्स को लेकर। तो इंडियन गवर्नमेंट ने एक भारी भरकम टैक्स लगाया है क्रिप्टो के ऊपर, जो है thirty percent flat tax plus one percent T D S. ये जो थर्टी परसेंट टैक्स है, कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि ये फाइव लाख एंड उससे अबव की ट्रांजैक्शन पर होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपका पाँच हज़ार का भी प्रॉफिट होता है क्रिप्टो से तो उसके ऊपर भी आपको फ्लैट थर्टी परसेंट देना ज़रूरी है और ये लागू होने जा रहा है फर्स्ट अप्रैल दो हज़ार बाईस से ही। कुछ लोगों को ये मिसकॉन्सेप्शन था कि ये अगले फाइनेंशियल ईयर से स्टार्ट होगा, लेकिन ये इसी फाइनेंशियल ईयर से दो हज़ार बाईस से ही स्टार्ट हो जाएगा, एक अप्रैल से इकतीस मार्च, एक अप्रैल दो हज़ार बाईस से इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस तक ये क्रिप्टो टैक्स रहेगा। तो जो भी हमारी अर्निंग होती है उस पर हमें thirty percent flat tax flat tax देना ही पड़ेगा। तो जिन लोगों ने क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है उन्हें अब प्लानिंग करनी पड़ रही है कि ऐसा क्या किया जाए कि हमें टैक्स ना देना पड़े या कम से कम टैक्स देना पड़े। और दूसरी चीज़, लोग ये सोच रहे हैं कि कौन से एक्सचेंज पर ट्रेड करें, कौन से एक्सचेंज पर हमें प्रॉफिट हो सकता है और कौन सा एक्सचेंज सेफ रहेगा, किसे हमें अवॉइड करना चाहिए। तो अब सवाल ये आता है कि हमें कौन से क्रिप्टो एक्सचेंज यूज़ करने चाहिए क्रिप्टो होल्ड करने के लिए, जिससे कि नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होने पर हमें कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। करंट सिचुएशन में एक अच्छा एक्सचेंज सिलेक्ट करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर कोई एक्सचेंज गवर्नमेंट की गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करेगा तो गवर्नमेंट उसके अगेंस्ट कोई भी स्टेप ले सकती है, एक्सचेंज के ऑपरेशंस को क्लोज भी कर सकती है। तो काफ़ी सोच समझकर हमें एक्सचेंज को चूज़ करना पड़ेगा जिससे कि हमारा पैसा सेफ रहे। तो अब हम बात करने वाले हैं उन एक्सचेंजेस के बारे में जो हम आने वाले टाइम में यूज़ कर सकते हैं और safely crypto buy and trade कर सकते हैं। ये एक्सचेंज सबसे ज़्यादा सेफ एंड सिक्योर हैं। अभी तक इंडिया में जितने एक्सचेंज वर्क कर रहे हैं उनके इंटरफेस में क्रिप्टो टैक्स को लेकर कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिला है। May be after थर्टी फर्स्ट मार्च यानी कि फ़र्स्ट अप्रैल से कुछ चेंजेस भी हमें देखने को मिले शायद, लेकिन अभी ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। इंडिया में बहुत सारे लोग इंडियन एक्सचेंज यूज़ करते हैं और काफ़ी लोग इंटरनेशनल एक्सचेंज भी यूज़ करते हैं। दोनों ही टाइप के एक्सचेंज के अपने अपने एडवांटेज हैं। इंडियन एक्सचेंज पर हम आईएनआर में बाय कर सकते हैं, बाइंग ट्रेडिंग ईजी हो जाता है लोगों के लिए। इंटरनेशनल एक्सचेंज की बात करें तो हमें सीमलेस ट्रेडिंग बाइंग फीचर मिलते हैं। तो इंडियन एक्सचेंज की बात करें तो नंबर वन पर आता है वजीरेक्स। ये इंडिया का लीडिंग क्रिप्टो एक्सचेंज है। इसके यूजर्स सबसे ज़्यादा हैं इंडिया में। ये काफ़ी पॉपुलर और ट्रस्टेड भी है। इसके फाउंडर मिस्टर निश्चल शेट्टी काफ़ी एक्टिव भी रहते हैं सोशली और गवर्नमेंट तक उनकी रीच भी है। तो इन फ्यूचर उनके एक्सचेंज पर अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको वो सॉर्ट आउट डेफिनेटली जल्द से जल्द करने की कोशिश करेंगे ही। और अगर इंटरनेशनल एक्सचेंज की बात करें तो बाइनेंस बेस्ट रहेगा। ये वर्ल्ड का लीडिंग क्रिप्टो एक्सचेंज है जिस पर वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा यूज़र्स हैं एंड ट्रेडिंग वॉल्यूम भी हाईएस्ट रहता है इस पर। इंडिया में भी बाइनेंस यूज़र्स अदर कंट्रीज़ के कंपैरिजन में सबसे ज़्यादा हैं। तो अब आप सोच रहे होंगे वो तो ठीक है, बेस्ट एक्सचेंज है बाइनेंस, सेफ एंड सिक्योर भी है, लेकिन टैक्स का क्या? इंडियन एक्सचेंज पर तो टैक्स का समझ में आता है, लेकिन एक इंटरनेशनल एक्सचेंज पर टैक्स का क्या सीन होगा? क्योंकि इंटरनेशनल एक्सचेंज पर टैक्स रिलेटेड इंटरफेस चेंज करने का मतलब है एक ग्लोबल लेवल पर चेंज, लेकिन टैक्स इंडिया में वैलिड है, इंटरनेशनली वैलिड नहीं है, तो क्या बाइनेंस इंटरफेस में कोई चेंज नहीं करने वाला है? लेकिन अगर ऐसा होता है कि बाइनेंस इंडियन गवर्नमेंट को मना कर देता है टैक्स को लेकर, तो फ्यूचर में क्या हो सकता है? क्या इंडियन गवर्नमेंट उसके अगेंस्ट बाइनेंस को इंडिया में बैन कर, कर सकती है, या ऐसा भी पॉसिबल है कि इंडियन गवर्नमेंट बाइनेंस पर प्रेशर डाले टैक्स अप्लाई करने को लेकर? बाइनेंस के इंडिया में अच्छे खासे यूज़र हैं, तो ऐसे में बाइनेंस भी नहीं चाहेगा कि अपने यूज़र्स को खो दे। कोई ना कोई सोल्यूशन तो बाइनेंस को निकालना ही होगा। अब अगर बात करें यूएस की, तो 2019 में यूएस ने बाइनेंस को बैन कर दिया था क्योंकि बाइनेंस वहाँ के टर्म एंड कंडीशन को फॉलो नहीं कर रहा था। इसके सोल्यूशन के लिए बाइनेंस ने यूएस में एक सेपरेट प्लेटफॉर्म बना दिया बाइनेंस डॉट यूएस के नाम से। ये एक्सचेंज ओनली यूएस में वर्क करता है। ग्लोबली जो हम यूज़ करते हैं वो बाइनेंस डॉट कॉम है। तो ऐसे में हो सकता है इंडिया में भी बाइनेंस ऐसा ही कुछ सेपरेट प्लेटफॉर्म लॉन्च कर दे लाइक बाइनेंस डॉट I N, जिस पर हम इजीली ट्रेडिंग बाइंग कर पाएँ। अब अगर बाइनेंस और वजीरेक्स की बात करें तो मैंने इन दोनों प्लेटफॉर्म का नाम ही क्यों लिया, इन दोनों एक्सचेंज के बारे में ही आपको क्यों बोला, तो वो इसलिए क्योंकि बाइनेंस और वजीरेक्स एक तो ट्रस्टेड हैं, सेफ एंड सिक्योर हैं, दूसरा इनकी एक पार्टनरशिप है, बाइनेंस ने वजीरेक्स को एक्वायर किया हुआ है। आप अपने बाइनेंस और वजीरेक्स के अकाउंट को इंटीग्रेट कर सकते हैं, एक एक्सचेंज से दूसरे एक्सचेंज पर ईजिली क्रिप्टो ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं and mostly without any fee. क्योंकि मैंने एक बार बिटकॉइन वजीरेक्स से बाइनेंस पर ट्रांसफ़र किया था तो उसमें फ़ीस लगी थी मिनिमम, बट अगर मैं यूएसडीटी ट्रांसफ़र करती हूँ तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट। तो बाइनेंस और वजीरेक्स के इंटीग्रेशन का आपको एक ये फ़ायदा होने वाला है कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है इंटरनेशनल एक्सचेंज पर तो ईजिली आप अपनी क्रिप्टो को वजीरेक्स में ट्रांसफ़र कर सकते हो। बाकी दोनों ही टॉप लीडिंग एक्सचेंज हैं, सेफ हैं, सिक्योर हैं, सबसे ज़्यादा यूज़र्स इन्हीं के हैं। तो इन्हीं सब रीजंस की वजह से WazirX and Binance safest exchange लगते हैं मुझे। आपको कोई भी इश्यू नहीं होने वाला है यहाँ। तो आप सबके पास ऑलरेडी वजीरेक्स बाइनेंस का अकाउंट होगा ही अगर आप क्रिप्टो होल्ड करते हैं तो मोस्टली लोग वजीरेक्स एंड बाइनेंस को ही चूज़ करते हैं। अगर आपके पास वजीरेक्स या बाइनेंस का अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगी, आप वहाँ से जाके आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो ये थी एक शॉर्ट एनालिसिस क्रिप्टो पर लगने वाले टैक्स को लेकर और किस तरह से आप बेस्ट एक्सचेंज चूज़ कर सकते हैं अपने क्रिप्टो को सेफ एंड सिक्योर रखने के लिए। बाकी आपको क्या लगता है क्रिप्टो टैक्स से रिलेटेड कि क्या इसमें कोई अभी चेंजेस हो सकते हैं या ये फ्लैट थर्टी परसेंट ही रहने वाला है? आपका क्या ओपिनियन है अबाउट क्रिप्टो टैक्स, आप कमेंट करके बताना। फिलहाल वीडियो में इतना ही था। वीडियो काम का लगा हो तो लाइक कर देना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।